Hello students, Welcome to MOS Classes, आज हम 7th class Science and CRT के chapter number 6, Physical and Chemical Changes को read करेंगे. जैसे कि इस chapter का नाम है Students, Physical and Chemical Changes, तो इस chapter में हम Physical Changes और Chemical Changes के बारे में पढ़ेंगे. तो इस chapter की reading स्टार्ट करने से पहले students, हम आपको कुछ examples के थूँ ये समझाएंगे, कि Physical Changes और Chemical Changes क्या होते हैं, ताकि आपके लिए इस chapter को समझना easy हो जाएंगे. तो सबसे पहले हम आपको Physical Change के बारे में समझाएंगे. Physical Change ऐसा Change होता है Students, जिसमें कोई नया substance form नहीं होता, कोई नया substance नहीं बनता है, लेकिन जिस चीज में Change आ रहा होता है, सिरफ उसकी Shape बदल जाती है, या उसका रूप बदल जाता है, लेकिन उसकी Chemical Properties में कोई Change नहीं आता, Chemical Properties उसकी वैसी ही रहती है, जैसे पहले थी. For Example, माल लिजिए कि आप एक Paper को काट देते हैं या फाड देते हैं, तो Paper को काटने के बाद या फाडने के बाद भी है, तो वो Paper ही कोई नया substance तो बना ही नहीं है, जो chemical properties फाडने या काटने से पहले थी paper को वही properties काटने या फाडने के बाद भी है तो ये कैसा change है? ये एक physical change है इसके रावा आप एक example और ले सकते हैं अगर आप पानी में चीनी मिलाए या नमक मिलाए तो ये भी एक physical change होता है क्योंकि कोई नया substance तो form हुआ ही नहीं और अगर आपको ऐसा पानी पीने के लिए दिया जाए जिसमें चीनी या नमक हो तो आप उसको पीकर ये बता सकते हैं कि उसमें चीनी है या नमक है तो इस तरह का जो change होता है वो physical change होता है क्योंकि इसमें किसी तरह का chemical change नहीं हो रहा है chemical properties जो पहले थी वही अब भी है एक example यहाँ पर हम ओर ले सकते हैं students मान लिजी आप एक rubber band को खीशते हैं तो जब आप उस rubber band को खीशते हैं तो उसकी shape बदल जाती है ये भी एक physical change है क्योंकि जब आप उसको छोड़ेंगे तो वो वापस अपनी पुरानी shape हासिल कर लेगा तो याद रखेगा जो physical change होते हैं इसमें आप किसी चीज़ को उसकी पुरानी shape में वापस ला सकते हैं लेकिन chemical changes में ये possible नहीं होता है अब हम chemical changes के कुछ example देखेंगे तो देखें students जैसे कि हमने पहले एक example देखा था कि अगर हम कागस को काट देते हैं या फार देते हैं तो वो एक physical change होता है लेकिन अगर आप कागस को जला देते हैं तो ये एक chemical change होता है कागस को जलाने से एक नया substance त्यार होता है students जिसे हम ash या rock कहते हैं और ये chemically बिल्कुल different होता है उस कागज से जिसके जलने से ये बना है और आप जले हुए कागज को वापस पुराने कागज की तरह नहीं बना सकते हैं इसका मतलब जो chemical changes होते हैं ये irreversible होते हैं यानि chemical changes में आप दोबारा किसी चीज को उसके पुराने रूप में नहीं ला सकते हैं हमने physical change में एक example और देखा था students कि अगर आप पानी में नमक या चीनी डालते हैं तो ये एक physical change होता है और आप पानी पी कर ये बता सकते हैं कि उसमें नमक है या चीनी है अब जो example हम आपको बता रहे हैं उसको ध्यान से समझेगा students वो chemical change का example है कि water कैसे बनता है हम जानते है water hydrogen और oxygen के मिलने से बनता है hydrogen भी gas है और oxygen भी gas है और hydrogen और oxygen के मिलने से जो नया substance बना वो water है और water gas नहीं होता बलकि liquid होता है यानि कि hydrogen और oxygen के मिलने से एक नया substance त्यार होता है इसलिए हम hydrogen और oxygen के मिलने से जो water त्यार होता है इसे chemical change कहते हैं और water की जो chemical properties होती है जिन चीजों से वो मिलकर बना है यानि hydrogen और oxygen से उन दोनों से बिलकुल different होती है और आप पानी पीकर ये भी नहीं बता सकते कि उसमें hydrogen है या oxygen है इसका मतलब hydrogen और oxygen के मिलने से जो नया substance बना वो एक chemical change की वज़े से बना यहाँ पर हम एक example और देख सकते हैं students आपने देखा होगा कि आपकी mother कर्ड यानि के दही कैसे बनाती है उसके लिए वो दूद को गरम करते हैं और उसमें थोड़ा सा दही डाल देते हैं और उसके बाद वो दूद दही यानि कर्ड में change हो जाता है तो दूद का दही में change होना एक chemical change है और दही बनने के बाद आप उसको वापस दूद में यानि milk में convert नहीं कर सकते हैं इसका मतलब ये irreversible change है और जो chemical changes होते हैं students ये irreversible होते हैं यानि कि एक बार अगर chemical change हो गया है तो वापस उस चीज को पुराने रूप में नहीं लाय जा सकता है और जो नई चीज बनती है उसकी chemical properties उस चीज की chemical properties से बिल्कुल different होती है जिससे की वो बनी है अब हम इस chapter को read करेंगे students Every day you come across many changes in your surroundings हर रोज आप अपने आसपास बहुत सारे changes देखते होंगे These changes may involve one or more substances इन changes में एक substance या एक से ज़्यादा substance involved हो सकते हैं For example, your mother may ask you to dissolve sugar in water to make a cold drink Example के तोर पे अगर आपकी मदर आपसे पानी में sugar यानि के चीनी डाल कर cold drink बनाने के लिए कहती है तो देखे उसके बाद क्या कहा गया है Making a sugar solution is a change तो पानी और चीनी के मिलने से जो sugar solution बना ये भी एक change है Similarly, setting curd from milk is a change इसी तरीके से दूद से दही बनाना भी एक change है Sometimes milk becomes sour कई बार दूद खटा हो जाता है Souring of milk is a change Souring of milk भी एक change है यानि दूद का खटा हो जाना भी एक change है इसके बाद हमसे कहा गया है Stressed rubber band also represents a change Stressed rubber band यानि के खीचा हुआ rubber band भी एक change को ही दिखाता है क्योंकि rubber band के खीचने से उसकी shape change हो जाती है इसके बाद हमसे कहा गया students In this chapter we shall perform some activities इस chapter में हम कुछ activities देखेंगे and study the nature of these changes और इन changes की nature को study करेंगे Broadly these changes are of two kinds Physical and chemical तो यहाँ पर हमसे ये कहा गया students कि basically दो ही तरह के changes होते हैं या तो physical changes होते हैं या chemical changes होते हैं अब हमें physical changes के बारे में कुछ activities यहाँ पर दी गई है students अब हम इन activities को study करेंगे Activities 6.1 Cut a piece of paper in four square pieces हमें एक piece of paper दिया गया है हमें उसे four square pieces में cut करना है उसके बाद हमसे कहा गया है Cut each square piece further into four square pieces इसका मतलब यह है students कि जिन a piece of paper को हमने four square pieces में cut आ था उसमें से हर square piece को हम फिर से आगे चार square piece में cut आ गये जिसके यहाँ पर हमें दिया गया है देखिए हमारे पास एक piece of paper था हमने उसे 4 square piece में काट रिया ये एक पूरा square piece ये एक पूरा square piece फिर ये भी एक square piece है ये भी एक square piece है और उसके बाद हमसे ये कहा गया कि जो ये 4 square piece जैसे की यहाँ पर आए है अब इन में से हर square piece को भी चार स्क्वेर पीसिस में काट दीजिए तो देखिए इसको यहाँ पर काट के भी दिखाया गया है इसको फिर से हमने यहाँ पर चार स्क्वेर पीस में काटा ऐसे यह जो स्क्वेर पीस है यह भी चार स्क्वेर पीस में कटेगा ये square piece भी 4 square piece में कटेगा और ये square piece भी 4 square piece में कटेगा इसके बाद हमसे कहा गया है lay these pieces on the floor or a table so that the pieces acquire the shape of the original piece of paper इसका मतलब ये है students कि जो paper के हमने piece किये हैं हमसे कहा गया है कि हमें उनको table पे या floor पे उसी तरीके से रखना है या सजाना है जैसे कि original paper था यानि कि बिल्कुल original paper की तरह ही ये जो pieces of paper है इनकी setting हमें वहाँ पर करनी है obviously you cannot join the pieces back to make the original piece हम ये जानते हैं students अगर हम इन pieces को एक साथ रख भी देते हैं तो जो original paper था वैसा paper तो हमें वापस नहीं मिलेगा क्योंकि ये paper तो आप कट चुका है but is there a change in the property of the paper लेकिन paper को काटने से क्या paper की chemical property में कोई change आया हम जानते हैं students कि अगर हम paper को काटते हैं तो उसकी chemical property में कोई change नहीं आता कटने के बार भी वो paper ही रहता है और कटने से पहले भी वो paper ही था तो ये कौन सा change होगा ये physical change होगा क्योंकि इसमें सिरफ shape बदल गई है पहले एक paper complete paper था जिसको हमने बाद में काट दिया है लेकिन क्योंकि इसमें chemical properties में कोई change नहीं आया है तो ये एक physical change है अब हम activity 6.2 देखते हैं आपने classroom में देखा होगा students जब teacher board पर लिखते हैं चोक से तो चोक की dust नीचे की तरफ गिरती है तो हमसे कहा गया है कि उसी dust को आपने collect करना है और crush a small piece of chalk into dust या फिर आप ऐसा भी कर सकते हैं कि आप piece of chalk लिजिए और उसको crush कर दिजिए piece दिजिए और उसका dust बना लिजिए यानिके powder बना लिजिए add a little water to the dust to make a paste और उसके बाद इस dust में थोड़ा सा पानी मिलाके आप इसका paste बना लिजिए roll it into the shape of a piece of chalk उसके बाद इस paste को roll करके chalk की shape में वापस रहाईए let it dry और उसके बाद इसको सूखने दिजिए did you recover chalk from the dust क्या आपको dust से वापस chalk मिल गया है अब ध्यान दिजिएगा students के पहले हमारे पास एक piece of chalk था हमने उसको crush किया और उससे dust बनाया तो इसमें किसी तरह का chemical change तो हुआ नहीं है तो ये एक physical change है चोक की सिरफ shape बदल गई है और अब वो dust की shape में आ गया है तो जो chemical properties dust की है वही chemical properties chalk की भी थी तो ये एक physical change है और उसके बाद हमने उस dust में थोड़ा सा पानी मिलाया उसका paste बनाया और उसको roll करके वापस चोक की shape में ले आए तो फिर से ये एक physical change है क्योंकि इसमें फिर से shape बदली है dust को वापस हम चोक की shape में ले आए है तो क्योंकि इसमें भी किसी तरह की कोई chemical changes नहीं आए है तो ये कैसा change होगा ये physical change होगा तो यहाँ पर हम कह सकते हैं students कि चोक को dust में change करना ये भी एक physical change है और dust को वापस चोक की shape में ले कराना ये भी एक physical change है next activity is 6.3 कराने से पहले हम आपको थोड़ी सी information देंगे students देखे water का जो chemical formula होता है वो होता है H2O water liquid form में होता है और जब हम water को थंडा करते हैं तो ये liquid से change हो जाता है solid form में यानि के ice में और ice वाले state में भी इसका जो chemical formula होता है वो H2O ही होता है यानि जब हम water को liquid से ice यानि solid में change करते हैं तो ये सिरफ एक physical change होता है इसमें किसी तरह की chemical properties में change नहीं आता इसमें हम सिरफ water की state बदल रहे हैं water की 3 state होती है liquid, solid and vapor vapor यानि के gas तो जब हमने पानी को ठंडा किया और वो solid में यानि ice में change हुआ तो इसमें सिरफ उसकी state बदली और state का बदलना सिरफ physical change होता है ये chemical change नहीं होता है ऐसे ही जब हम पानी को heat देते हैं जब हम water को heat देंगे तो ये vapor यानि gas में change हो जाता है और जो vapor होता है उसका भी जो formula होता है chemical formula वो H2O ही होता है यानि आप water को liquid form में लेजिए तब भी उसका chemical formula H2O होता है अगर आप उसको solid form में लेंगे यानि के उसको ice में change कर देंगे तब भी उसका formula H2O ही होता है और जब आप water को heat देते हैं और वो vapor यानि gas में बदर जाता है तब भी उसका chemical formula H2O ही होता है यानि कि water का ice में change होना या water का vapor में change होना ये physical changes में आता है अब हम activities 6.3 को देखते हैं एक glass या plastic tumbler में आप ice रिजिए melt a small portion of ice by placing the tumbler in the sun इसका ये मतलब है students कि अब इस tumbler को अगर आप sunlight में छोड़ देते हैं कुछ देर के लिए तो उसमें जो ice है वो melt होनी शुरू हो जाएगी अब उस tumbler में कुछ part ice का होगा और कुछ part liquid यानि water होगा You have now a mixture of ice and water अब उस tumbler में ice और water का mixture है Now place the tumbler in a freezing mixture Ice plus common salt Does the water become solid ice once again इसका ये मतलब है students कि हमारे पास जो tumbler है जिसके अंदर अब ice और water का mixture है अगर उस tumbler को हम freezing mixture में रखे ये freezing mixture किसका बना होगा ice plus common salt का अब क्योंकि ये freezing mixture है यानि कि बहुत ठंडा mixture है तो उसके अंदर जब हम इस tumbler को रखेंगे तो उस tumbler में जो कुछ पार्ट पानी का है क्या वो solid ice में change हो जाएगा तो हम जानते हैं students कि जब हम water को freeze करते हैं यानि कि उसे ठंडी जगा पे रखते हैं तो वो किसमें change हो जाता है solid ice में इस activity को आप अपने घर में जो freezer होता है उसमें भी check कर सकते हैं अगर आपके पास कोई water है कोई tumbler है जिसमें कुछ पार्ट ice का है और कुछ पार्ट water का है और आप उसको freezer में रख दे तो कुछ time के बाद जब आप उसे check करेंगे तो वो जो water वाला part था वो भी वापस solid ice में change हो जाता है क्योंकि जब water को cooling मिलती है ठंडक मिलती है तो वो water liquid से solid में convert हो जाता है ice में बदर जाता है और ये भी एक physical change होता है यानि के water का liquid से solid में convert होना ice में change होना एक physical change होता है अब हम activity 6.4 देखेंगे boil some water in a container आप एक container में थोड़ा सा पानी दीजिए और उसे boil कीजिए Do you see the steam rising from the surface of water? तो क्या आपको steam बनती होई नजर आती है steam उपर की तरफ जाती होई नजर आती है तो याद रखेगा students कि जब भी आप water को boil करते हैं तो वो vaporize होना शुरू हो जाता है यानि कि steam में convert होना शुरू हो जाता है और वो steam उपर की तरफ उठती होई नजर आती है इसके बाद हमसे कहा गया है अब इसको ध्यान से समझेगा students यहाँ पर हमसे कहा गया है कि जहाँ पर आप पानी को boil कर रहे हैं जहाँ पर वो पानी steam के रूप में उपर जा रहा है तो कुछ distance पे आपको क्या करना है एक पैन को उसके हैंडल से पकड़ना है और उसको inverted यानी उल्टा करके थोड़े से distance के उपर आप adjust कर देंगे और उसके बाद हमसे कहा गया है कि उसका जो inner surface है पैन का क्योंकि आपने पैन को उल्टा करके adjust किया हुआ थोड़े से distance पे जहाँ steam उपर की तरफ उठ रही है थोड़े से थंड़क मिलती है तो वो steam water droplets में change हो जाती है तो जब steam उपर की तरफ उठ रही थी और हमने उसके थोड़े से distance पे उपर की तरफ एक pan को inverted करके यानी के उल्टा करके वहाँ पर adjust कर दिया तो जब वो steam उस pan से टकराएगी तो जो pan है उसका temperature तो कम है तो जब वो steam उस pan से टकराएगी तो वहाँ पर उसे cooling मिलेगी थोड़े सी थंड़क मिलेगी और वो steam convert हो जाएगी water droplets में तो उस pan पे हमें water की छोटी छोटी droplets नजर आएगी तो इस activity में हमने क्या सीखा students कि जब भी steam को cooling मिलती है तो वो water drop rate में change हो जाती है और ये भी एक physical change होता है अब हम activity 6.5 देखते हैं students इसमें हमसे कहा गया है hold a used hexo blade with a pair of tongs आपके घर में जो blade होता है जो used blade है आप tong यानि चिम्टे की मदद से उसको पकड़ेंगे देखिए आपने blade के एक हिससे को चिम्टे से पकड़ना है और उसका जो दूसरा tip है जो दूसरा end है वो free रहेगा यानि के वो open रहेगा इसके बाद हमसे कहा गया है keep the tip of the free end of the blade on the gas stove और जो free end है blade का एक तरफ से तो आपने उस blade को टॉंग से पकड़ा हुआ है और एक तरफ से वो free है और वो जो free end है blade का उसे हमें gas stove के ऊपर रखना है wait for a few minutes और उसके बाद कुछ देर हमें wait करना है does the color of the tip of the blade change और उसके बाद हमसे कहा गया remove the blade from the frame observe the tip once again after some time does it get back its original color अब इसका ये मतलब है students कि जब हम blade को gas stove के ऊपर रखेंगे तो वो जो blade है वो गरम होकर लाल हो जाएगा red color हो जाएगा उसका ठीक है और जब हम उस blade को gas stove से हटा देंगे आग के ऊपर से हटा देंगे तो वो वापस अपने पुराने color में ही आ जाएगा तो ये जो color में change आ रहा है ये भी क्या है ये भी एक physical change ही है क्योंकि इसमें भी कोई नया substance तो बना ही नहीं है यहाँ पर हमने ये देखा students के जब हमने blade को fire यानि frame के उपर रखा तो उसका color red में change हो गया और जब हमने उसको frame से हटाया तो वो वापस अपने original color में आ गया तो ये भी एक physical change के लिए ही एक example है इसके बाद हमसे कहा गया है in activities 6.1 and 6.2 above you saw that paper and a piece of chalk underwent changes in size activities 6.1 में हमने देखा था students कि हमने एक piece of paper को काटा था और इससे सिरफ piece of paper के size में change आया था कोई नया substance नहीं बना था और activity 6.2 में हमने देखा था कि हमने एक chalk को dust में change किया था और उसके बाद उस dust को water के साथ मिडा कर एक paste बनाया था और उसको वापस chalk में change किया था तो इसमें भी सिरफ size में change आया था तो ये दोनों ही activities किसके बारे में थी physical change के बारे में थी क्योंकि इन दोनों ही activities में कोई नया substance नहीं बना था इसके बाद हमसे कहा गया है in activities 6.3 and 6.4 water changed its state from solid to liquid और from gas to liquid activities 6.3 में हमने देखा था students कि हमने एक tumbler में ice को लिया था और उसको sunlight में चोड़ा था और वो जो ice थी वो पिघलना शुरू हो गई थी melt होना start हो गई थी और उसके बाद उस tumbler को हमने एक cooling mixture में रखा था freezing mixture में रखा था और वो जो part liquid में change हो गया था ice का वो वापस solid ice में change हो गया था और उसके बाद activity 6.4 में हमने क्या देखा था activity 6.4 में हमने देखा था students कि हमने water को पहले boil किया था और वो steam में change हो था और steam और कुछ नहीं है बलकि gaseous form होती है और जब उस steam के उपर हमने एक उल्टा करके एक pan को adjust किया था और steam उससे टकरा रही थी तो वो किस में change हो रही थी water drop rate में तो यहाँ पर यही दिया गया है कि activity 6.3 और activity 6.4 में हमने देखा था कि जो water था वो solid से liquid में change हो रहा था या gas से liquid में change हो रहा था यानि कि यहाँ पर water की सिरफ state change हो रही थी इसका मतलब यह भी physical change के ही example है in activity 6.5 the hacksaw blade changed color on heating और 6.5 activity में हमने यह देखा था students कि जो hacksaw blade है जब हमने उसको गरम किया flame के उपर gas stove के उपर तो गरम होने पर वो लाल हो गया था और जब हमने उसको उस flame से fire से हटाया था तो वो वापस अपने original color में आ गया था तो यह भी physical state का ही example है क्योंकि इसमें भी कोई नया substance नहीं बना था थोड़ी दिर के लिए color change हुआ था जो वापस अपने पुराने color में आ गया था इसके बाद हमसे कहा गया students properties such as shape, size, color and state of a substance are called its physical properties इसका मतलब यह है students कि किसी भी चीज़ की जो यह properties होती है shape, size, color और state यह उस substance की उस चीज़ की physical properties कहलाती है इसके बाद हमें दिया गया है a change in which a substance undergoes a change in its physical properties is called a physical change इसका मतलब यह है कि अगर किसी सबस्टांस की physical properties में कोई change आता है तो यह physical change कहलाता है यानि अगर किसी सबस्टांस की शेप में चेंज आएगा या उसके साइज में चेंज आता है या उसके कलर में चेंज आएगा या उसके स्टेट में चेंज आएगा तो ये क्या कहलाएगा ये physical change कहड़ाएगा क्योंकि ये सारी properties क्या है physical properties है तो अगर इन physical properties में कोई change आता है तो ये physical change कहड़ाता है और physical change is generally reversible इसका मतलब ये है students कि अगर किसी चीज में किसी substance में physical change आता है तो उसके पुराने रूप में उसको वापस लाया जा सकता है In such a change, no new substance is formed और जब भी कोई physical change होता है तो कोई नया substance नहीं बनता है सिरफ shape, size, color या state में change आता है लेकिन किसी तरह का कोई नया substance नहीं बनता है I hope students आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे like, share और subscribe केजिए Thank you